हाई अव्यूवान प्रग्देश साइट मेरे यूट्यूब चानल सेली 5 माज में आपका स्वागत है लास्ट वीडियो में हमने सेट शिरू किया था उसके हमने कुछ बेसिक पार्ट्स देके थे आज इस वीडियो में हम उसी चाप्टर को कॉंटिन्यू करेंगे वीडियो में दो वेंट डियाग्राम्स ऑपरेशन सेट अप्तिकल प्रब्लम्स अन इस वीडियो के बाद आपका एक लोगिशन प्रपेर हो जाएगा तो चलिये शिरू करते है प्रफेंट सेट्स अन और आपका जो हम सबसेट है उसको हम सबसेट से जोगए करेंगे इच के भी जो यूजिंग रेक्टेंगल और जो उसकी सबसेट है उसको हम सरकल से जो करेंगे एक्जाम्पल लेते हैं अगर मैं यूनिवर्सल सेट लिया है 1 2 3 4 5 ऐसके इसके जो सबसेट से एस सेट है वो है 2 3 and B is 3 5 तो इसको हम कैसे रेप्रेजेंट करेंगे यूसिंग मैं डाइग्राम यूनिवर्सल सेट को मैंने रेक्टेंगल में लिया है इस इस यू and सेट इस इस सेट A and इस इस सेट B now see set A में कौन सेट इसेट है 2 and 3 and B में 3 and 5 means 3 दोनों में कॉमन है तो इसका कॉमन पार्ट यह है तो यह एलिमेंट 3 होगा दोनों के इंटरसेक्शन में होगा and 2 in set A and 5 in set B clear now rest of the elements in this rectangle so 1 कहीं भी ले लो 1 2 3 हो चुका है next 4 5 हमने लिख दिया means इस पूरे U में 1 2 3 4 5 elements आ गए A में हमारा आ गया 2 and 3 B में हमारा आ गया 3 and 5 clear now see one more thing अगर in A और B में कोई भी intersection point ना हो means यहां पे 3 ना हो तो हम क्या करेंगे this is U this is A this is B ठीक है intersection नहीं है means यह दोनों disjoint sets है कोई भी चीज़ कॉमन नहीं है तो A में क्या elements है 2 and 3 B में क्या element है 5 and universal set में क्या element है 1 2 3 4 5 so 1 2 3 आचुका है 4 5 आचुका है clear in this way we can represent these sets using Venn diagram so now operations on sets the first operation is union of sets अगर हमारे पास A and B दो sets है तो उनका union क्या होगा set which consists of or which contains all the elements of set A and B means वो set जिसमें A और B दोनों के सारे elements आ जाए for example आई इसको denote कैसे करते है this is the symbol of union A union B अगर मैंने A लिया है A E I O U B लिया है U Z X तो हम union कैसे लिखेंगे A union B equals to all the elements of set A and all the elements of set B A के सारे elements लिखलो A E I O U B के सारे elements लिखलो U already लिखा हुआ है repetition नहीं करेंगे Z X clear तो यह हमारा आ गया A union B अब हम वेंट डाइग्राम में कैसे रिप्रेजेंट करेंगे A union B को A union B means दोनों के सारे सारे elements आ जाएंगे अगर हमारे पास disjoint sets है means A और B में कोई common चीज नहीं है तो हम उन्हें ऐसे separately draw करेंगे this is our universal set means हमें क्या फिल करना है सारे elements A के and सारे elements B के for A union B all right अगर हमारे पास disjoint set नहीं है means कोई point तोनों में common है तो हम उसे ऐसे रिप्रेजेंट करेंगे इसमें कुछ कोई point intersection में आएगा तो इसको कैसे फिल करेंगे all the elements of set A and all the elements of set B so this is the Venn diagram representation of union of sets next is properties of union of sets so first property क्या है दो sets है A and B A union B equals to B union A होगा जैसे हम addition में करते हैं समझने के लिए union को addition ही ले लो A के सारे elements और B के सारे elements लिख रहे है means दोनों set का क्या हो रहा है addition हो रहा है समझने के लिए so A plus B करो या B plus A करो answer same रहता है so A union B equals to B union A this is your commutative law second A union B पहले करो उसके बाद जो result है union C equals to पहले B union C करो उसके बाद जो result है उसके साथ A union कर दो so इसे हम कहते है associative law means A plus B plus C है आपके पास तो उसमें चाहे पहले दोनों का addition करो उसके बाद third के साथ करो या last two का पहले करो उसके बाद first के साथ करो answer same रहता है this is your associative law next A union 5 equals to A means 5 क्या है 0 अगर addition में बात करें A plus 0 क्या होता है 1 plus 0 क्या होता है 1 so 5 क्या है empty set कोई element नहीं है तो उसके साथ उसके union करेंगे तो क्या आएगा A law of identity A union A equals to A A union A के साथ ही करेंगे for example अगर A है 1 2 so A union A करेंगे तो क्या होगा 1 2 फिर से 1 2 repetition का कोई फर्क नहीं करता तो यह 1 2 या गया that is A only so A union A is A it is known as item potent law अब U यहाँ पर universal set है universal set union A equals to U universal set क्या होता है वो set जिसमें सारे sets contain हो set of all sets तो A के सारे elements U में होंगे ही होंगे so U union A is U law of U so second operation is intersection of sets अगर हमने कोई भी दो sets लिये हैं A and B तो intersection क्या होगा set of all elements which are common in both A and B A और B में जो common elements है वो intersection होगा और intersection का symbol यह होता है this is the symbol of intersection so A we write as A intersection B दोनों के common elements all right for example मैं वोई example ले लेती हूँ A equals to A E I O U B equals to U Z X तो इन दोनों में common element क्या है U यू दोनों में है so हमारा A intersection B क्या हो जाएगा only the element U अब हम Venn diagram से देखते हैं intersection means common element A और B में common part क्या है this part so this is the intersection of A intersection B अब इस में कोई भी common part नहीं है so हमारा A intersection B क्या हो जाएगा 5 5 means empty set so next is properties of intersection of sets first commutative law A intersection B equals to B intersection A intersection means common part पहले A लिखलो या B लिखलो doesn't matter हमें तो common part लेना है therefore A intersection B equals to B intersection A second associative law पहले A intersection B कर लो उसके बाद उसके साथ C का intersection कर लो या पहले B intersection C करो उसके बाद A के साथ intersection करो हमें मतलब है common part से इसका कोई effect नहीं आएगा third 5 intersection A equals to 5 5 और कोई भी set A है उसमें क्या common आएगा 5 तो empty set empty set में कोई element ही नहीं है तो उसका intersection करेंगे किसी के साथ भी तो 5 देगा empty set ही देगा U intersection A equals to A जो universal set है universal set में A के सारे elements है तो दोनों में common क्या हो गया A के elements that is A next A intersection A equals to A A का A के साथ ही intersection करेंगे तो क्या आएगा A ही आएगा because दोनों में common क्या है A के elements now this is a distributive law section B union C equals to A intersection B union A intersection C to distributive law diagram से proof करते हैं A intersection B union C पहले हम क्या करते हैं board mass rule के according bracket solve करेंगे B union C so B union C means B के सारे elements plus C के सारे elements B के सारे plus C के सारे B plus C ये हो गया हमारा B union C इसका intersection हमें किस के साथ करना A के साथ shaded part है उसका intersection A के साथ करो अच्छा A और shaded part में क्या चीज़ common है this part ये A में भी है और B union C में भी है so this is your final answer now अब उस साथ देखते हैं देखिए A intersection B A intersection B क्या होगा this part ये हमारा A intersection B आगया now A intersection C क्या होगा A intersection C means ये part अब इन shaded part का हमें union लेना है दोनों का union क्या होगा दोनों का addition elements का तो ये complete आगया हमारा so this is your answer of this part therefore it is proof that A intersection B union C equals to A intersection B union A intersection C आपको example लेकी भी इसको solve कर सकते हैं so third operation is difference of sets difference of sets को हम किसे denote करते हैं minus sign से अगर A और B हमारे दो set है तो A minus B क्या होगा set of all elements which belong to A but doesn't belong to B वो सारे elements जो A में है पर वो elements B में नहीं होने चाहिए for example मैं वो ही example ले दी हू A equals to A E I O U and B equals to U X Z set तो इसका A minus B क्या होगा वो सारे elements जो पहले लिखे होते हैं उसके elements हम लेते हैं वो सारे elements A के जो B में नहीं है A B में नहीं है E B में नहीं है I O but U हम नहीं लिख सकते हैं because U B में है तो हमारा answer हो गया A E I O अगर मुझे B minus A निकालना हो तो B के वो सारे elements जो A में नहीं है U A में है तो U नहीं लिख सकते X A में नहीं है Z A में नहीं है clear अब इसको Venn Diagram से देखते हैं अगर disjoint sets है तो A के वो सारे elements जो B में नहीं है तो यह सारे elements इसमें से कोई भी B में नहीं है तो यह आपका A minus B हो गया अगर हमारे disjoint set नहीं है तो A के वो सारे elements जो B में नहीं है निस यह होंगे, intersection वाले नहीं होंगे यह वो elements है, जो A में तो है, पर B में नहीं है So next is, complement of a set Complement कैसे निनौट करते है, this mark A का complement निकलना है, तो A and this mark Let U be the universal set and A is the subset of U Then the complement of A is the set of all the elements of U Which are not the elements of A Means, U universal set है, A U का subset है तो A complement क्या होगा, वो सारे elements जो universal set में बिलॉंग करते हैं पर वो set A में बिलॉंग नहीं करते Means, A complement क्या होगा, U minus A Difference of U minus A, all right A complement को अगर हम, symbolically हमें लिखना है, तो क्या लिखेंगे The set of all X, such that X belongs to U and X doesn't belong to A So A complement होगा, U minus A All right, when diagrams हम कैसे represent करेंगे यह हमारा A set है, यह हमारा U set है तो वो सारे elements जो A में नहीं हैं, पर U में हैं तो वो कौन से elements होंगे? यह वाले elements A के भार के सारे elements So this is your A complement A and dash All right, example देखते हैं, universal set में elements हैं 1, 2, 3, 4, 5 A में elements हैं 3, 4 तो A complement क्या होगा? U minus A अगर हमें किसी भी set का complement निकालना है तो हम U minus that set करेंगे तो क्या होगा यह? 1, A में नहीं है 2, A में नहीं है 3, 4, A में है इसने नहीं लिखेंगे and 5 So this is your answer Now, properties of complement of a set So first property is A union A dash equals to U A के elements union A dash A dash क्या होगया? U minus A वो सारे elements जो A में नहीं है पर U में है तो क्या हो जाएगा? U only Clear? A intersection A dash अब अगर हम इनका intersection लेते हैं elements of A intersection वो elements जो A में नहीं है इसका क्या होगा? 5 A union B complement क्या होता है? A complement intersection B complement यह De Morgan's law है Next A intersection B whole complement क्या होता? A complement union B complement यह वेंड डाइकराम से चेक कर सकते हैं A complement complement C A complement complement यह क्या होगा? A complement क्या होगा? U minus A complement U minus A complement क्या हो जाएगा? A only Next is 5 complement 5 क्या है? Nothing Empty set Empty set का complement करेंगे तो पूरा Universal set ही आजाएगा Universal set का complement कर देंगे तो क्या बचेगा? कुछ नहीं बचेगा So 5 Empty set So this is These two are your complement laws And these are your D Morgan's law And this is your double complement law Next is Practical problems उससे पहले हम को General formulas करेंगे अगर हमारे पास A, B कोई भी दो finite set हैं तो number of elements N denotes number of elements In A union B क्या होगा? Number of elements of A Plus number of elements of B Minus number of elements in A intersection B यह minus क्यों होगा? क्योंकि जिए हम A के elements लेते हैं तो उसमें intersection वाले element आते हैं B के element लेते हैं तो भी intersection वाले element आते हैं तो दो बार intersection वाले elements आगा इसलिए हमें एक बार intersection वाले elements को Subtract करना पड़ेगा So A union B क्या हो जाएगा? N A plus N B minus N A intersection B Intersection 5 है तो उस case में क्या formula बन जाएगा? N of A union B equals 2 N A plus N B Because intersection is 5 Clear? So आपस यह formula याद करो 3 elements हो जाएगे तो उसका formula यहीं से drive हो जाता है वैसे अगर formula याद करना चाहो तो उसका formula क्या है? Number of elements of A union B union C क्या होता है? Number of elements of A A number of elements of B plus number of elements of C Minus, तीनों का intersection minus कर दो Minus number of elements of A intersection B Minus number of elements of A intersection C Minus number of elements of B intersection C Plus एक बार तो जो तीनों का intersection है वो एक बार तो add होगा na Number of elements of A intersection B intersection C देखो इसका proof इससे कैसे आता है? वो देखते हैं now see N A union B union C means मैंने क्या किया है इसको first ले लिया इसको complete को as a B treat कर रही हूं या as a D treat कर रही हूं मैं लिख सकती हूं N of A union D B को मैंने क्या लिया है B union C so N of A union D क्या होगा N of A number of elements of A plus number of elements of D minus number of elements of A intersection D clear so हमारे D के क्या elements है B union C यहां लिख देते हैं B union C यहां पर भी सके elements लिख देते हैं D के क्या है B union C clear so yeah as it is number of elements of A as it is plus N of B union C फिर से लवा दो number of elements of B plus number of elements of C minus number of elements of B intersection C all right तो हमने यह property की थी A intersection B union C क्या होता है A intersection B distributive law union A intersection C यह हमारा distributive law है properties में हमने किया था now यह सारी चीज़े same है last वाले पार्ट को हम solve करेंगे क्या है हमारा minus वाद में लगा देंगे N of A intersection B union A intersection C ठीक है इसको as a A element treat करो इसको B element treat करो union of two sets क्या होता है first set plus second set minus intersection N of A intersection B intersection A intersection C यह क्या बन गया N of A intersection B plus N of A intersection C minus N of आप देखो A intersection B intersection A intersection C यह क्या है A intersection B intersection C only clear तो यह values उसमें substitute कर दो तो हमारा क्या बनेगा N A plus N B plus N C minus N B intersection C अब यहाँ पे minus sign है तो यहाँ क्या आएगा N of A intersection B यहाँ क्या बनेगा N of A intersection C minus minus बनेगा गयाँ क्या है plus N of A intersection B intersection C this is the proof so now we will do some problems of exercise 1.6 so first problem is you have given two sets x and y number of elements in x is 17 number of elements in y 23 and number of elements in x union y is 38 and you have to find their intersection clear directly formula use ho ga n of x union y kya hotta hai number of elements of x plus number of elements of y minus number of elements of x intersection y so ye kya given hai 38 this is 17 this is 23 minus n of x intersection y so x intersection y kya ho jayega humara 2 simplify kar lo clear easy now we will do third problem second similar hai third in a group of 400 people hindi kitne bol rhea hai number of elements who speak hindi and total kitne bata huma hai hai h union e 400 it is given to you how many people can speak both hindi and english both hindi and english means you have to find their intersection same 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 n of h union e equals to n h plus n e minus n of h intersection e e h kya ha humara kya hai n h piha hai da h two fifty plus two hundred minus यह उदर चला जाएगा minus of 400 How many people? 50 people जो Hindi और English दोनों बोलते हैं So 7th question is In a group of 65 people Total कितने है 65 That is C union T 65 हो गया 40 like cricket, N of C is 40 And 10 like both cricket and tennis Means C intersection T क्या हो गया? 10 अब हमें union पता है, intersection पता है, number of persons Who like cricket पता है हमें tennis का नहीं पता तो हम इस formula में से निकाल सकते हैं N of C union T क्या हो जाएगा N C plus N T minus N of C intersection T इन में values पुट करो आपका N T क्या आगया? 35 Means number of persons who like tennis कितना आगया? 35 और आपको क्या निकालना है? How many like tennis only, not cricket Only tennis means N of T minus C वो persons जीने tennis पसंद सिर्फ cricket नहीं पसंद है Means this part you have to find Okay, Venn Diagram से करते हैं This is very simple intersection सबसे पहले आप अगर Venn Diagram ड्रो कर रहे हैं तो उसमें intersection वाले कितने persons है या कितने elements से वो लिखिये C intersection हमारा कितना है? 10 तो यहाँ पर 10 लिख दो Okay, N T N T कितना है? 35 35 है intersection में हमने 10 लिख दिया तो यहाँ पर कितना आगे? 35 minus 10 That is 25 N C कितना है? हमारा 40 हम 10 लिख चुके हैं तो 40 minus 10 यहाँ पर कितना आगे? 30 Means वो persons जिने tennis पसंद है पर cricket नहीं पसंद वो कितने हो गया? 25 All right, अगर मुझे निकालना होता N of C minus T Means वो person जिने cricket पसंद है पर tennis नहीं पसंद वो कितना आगे? 30 तो इस question में हमें क्या निकालना था? वो persons जिने tennis पसंद है पर cricket पसंद नहीं है? उस कांसर 25 And one more thing आपको क्या निकालना था? Number of people who lie tennis वो आगे? 35 Clear? Next problem करते है एट्स वन So, 20 speak Spanish N of S कितना हो गया? 20 10 speak both Spanish and French N of S intersection F कितना हो गया? 10 50 people speak French N of F कितना हो गया? 50 Clear? How many people speak at least one of these two languages? At least means कि कम से कम एक language तो बोले ही दो लैंग्वेज भी बोल सकते हैं ठीक है? चालो वन डाइग्राम बनाते हैं Means you have to find union in that case जहां पर भी at least होता है उसका मतलब है एक या एक से जादा At most मतलब maximum जो आपको नमबर दिया गया है उतना उससे कम हो सकता है या maximum उतना हो सकता है Clear? So, यह universal set है यह people who speak French, people who speak Spanish So, असे बहले हम intersection का लिखेंगे कितना है? 10 All right N of F कितना given है? 50 50 में से मैंने 10 लिख दिया, कितना बचा? 40 यह वो लोग है जो सिर्फ French बोलते, Spanish नहीं बोलते All right हमें क्या निकालना है? N of S कितना given है? 20 20-10 यह वो परसन से जो Spanish बोलते हैं, बट French नहीं बोलते हैं हमें क्या निकालना है? N of F union S Direct formula से भी निकाल सकते हैं N F plus N S minus N F intersection S अब इसमें देखो कैसे निकालना है? N of F union S 40 plus 10 plus 5 10 40 plus 10 plus 10 That is 60 Direct आगया यह वो सारे persons है जो से French बोलते हैं यह वो है जो दोनों बोलते हैं यह वो है जो Spanish बोलते हैं हमें चाहिए at least 1 तो यह आगे 60 आप formula से देखो N F कितना given है? 50 N S 20 Intersection 10 तो formula से भी हम कर सकते हैं 60 Clear? So students Chapter 1 sets is over now Next time हम क्यों कुछ important questions discuss करेंगे And then we will start relation and functions अगर आपको इस वीडियो से एडिट कोई भी doubts है या आपको कोई भी feedbacks है तो आपको जो आपको जो फेस्बूक पेज़ सकते हैं जो कि मेरा है at the rate simplified maths 1 And अगर आपको इस वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज शेर और सब्सक्राइब जरूर करें ताकि जादर जादर students ही वीडियोस देख पाए Thank you